नमस्कार, एक्सक्लूसिव Samachar में आपका स्वागत है। आइए नजर डाल लेते हैं आज की विशेष खबर पर। इन बावन चीनी ऐप्स का इस्तेमाल करना तुरंत करे बंद, खुफिया एजेंसियों ने की सरकार से सिफारिश। वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी एलएसी पर जारी विवाद के बीच भारत खुफिया एजेंसियों ने सरकार से बावन चीनी ऐप्स को ब्लॉक करने या इनका इस्तेमाल बंद करने की सिफारिश की है। आपको बता दें, इनमें TikTok, video conferencing app Zoom, UC browser, SHAREit, KineMaster समेत एक्जेंडर जैसी ऐप शामिल है। खुफिया एजेंसियों के मुताबिक चीनी ऐप सुरक्षा के लिहाज से असुरक्षित है और बड़े पैमाने पर डाटा भारत के बाहर भेज रही है। एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि एजेंसियों की ओर से दिए गए प्रस्ताव का समर्थन राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय ने भी किया है। जानकारी दें कि इन सभी ऐप के मानक और उससे जुड़े जोखिम की जांच की जाएगी। बताएं कि इस साल अप्रैल में गृह मंत्रालय ने राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा एजेंसी सीईआरटी इन के प्रस्ताव पर चीनी ऐप जूम के इस्तेमाल को लेकर एक एडवाइजरी जारी की थी। जानकारी दें कि भारत पहला देश नहीं है जिसने सरकार के भीतर जूम के इस्तेमाल पर रोक लगाई। इससे पहले ताइवान, जर्मनी और अमेरिका भी ऐसा कर चुके हैं। एक्सक्लूसिव Samachar में आज के लिए इतना ही। ऐसी और खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।